नमस कर दोस्तों आपका बहुत बहुत शागत है आपके अपने चैनल सक्शेड प्लेस में इस विडियो में हम बात करेंगे घिरावट जो हो रहे है मार्केट में कि गिरावत continue कल भी हो सकती है अगर market continue गिरावत होता है तो आपको किसे stock में SIP करनी चाहिए जैसे हमने आपको कल के वीडियो में बोला था कि आपको सारे stocks बताएंगे जिसमें आपको SIP करनी है इसमें से अब जो stock अच्छा लगे उसको आपको चूट करना है यहाँ पर हम दिखाएंगे यह stock long term के लिए कितना benefit से यह भी बताएंगे कितना return कौन से stock दिए और कितना आगे आपको देश सकता है यह stock इस सारे बातों को हम इस वीडियो में discuss करेंगे तो दूस्ता सबसे पहला stock है Reliance industry Reliance industry काफी बहतरीन stock है और long term में यह आपको काफी अच्छा return देगा और साथ ही साथ यह काफी ज़्यादा discount पे अभी आपको यह मिल रहा है क्योंकि जो इस stock का high देखेगा 52B का है वो 239 रूपया है 239 रूपया और वहाँ से काफी discount पे यह stock मिल रहा है अभी मातरी के 4844 रूपया 95 पैसा पर और कल भी इसमें गिरावट की संभावना है कि कल भी इसमें गिरावट हो सकता है कुछ या यहां से bounce back भी कर सकता है तो आप चाहे तो SIP start कर सकते हैं या गिरावट continue होता है थो रहाँ वेट भी कर सकते हैं अगर इसमें return की बात करें तो आने वाले समय में आपको यह काफी अच्छा return देगा क्योंकि अभी जो हमारा economy है वो growing economy है जैसे जैसे हमारा country grow करता है उसके साथ साथ यह सारे जो nifty 50 के stock यह भी grow करेंगे nifty 50 के सारे stock आपको तो अच्छी return नहीं देंगे लेकिन कुछ stocks है इसमें से कुछ nifty 50 के भी stock मैंने लिया है और कुछ stock nifty 50 के बाहर भी है तो यह जो stock है आपको जरूर return देगा देखिए अगर return की बात करें अगर देखिए long term में return की बात 3600% का यह return दिया है long term में अगर बात करें तो इसमें जो आपको small cap के इतना return तो नहीं मिलेगा तो risk भी आपको इसमें नहीं है अगर आप इसमें जितना amount चाहें आप लगा सकते हैं इसमें कोई risk खास नहीं है long term इस stock को उपर ही जाना है क्योंकि 10% वेटेज निप्टी का अकेले reliance industry रखता है और reliance जो काफी बहतरीन कापनी है जो जीओ का आने के बाद ये कपनी काफी strong हुई है और काफी profitable भी ये कापनी हुई है हर गिरावट में long term के लिए बहतरीन stock है हर गिरावट में आप इसमें invest करते हैं और long term के लिए easily आप इसे hold करते हैं क्योंकि ये blue cheap stocks होते हैं वो buy and forget वाले stock होते हैं आप इसे buy कर लिए अपने portfolio में हमें इसके लिए भूल जाएए क्योंकि इसमें जो गिरावट के संभावन होती है काफी कम होती है कफी company ऐसा fraud वाले काम नहीं करेगी इसे जो management होते हैं काफी बहतरिन होते हैं जो मुक्य समानी management काफी बहतरिन तो वो इसे fraud company वो फ्रावट वाले काम नहीं करेगी उनकी company पूरी तरह से दोस्त हो जाए तो management को इसमें देखा जाता है business को देखा जाता है और इस company का जो management है वो हमारा इंडिया के सबसे बहतरिन management में से एक है और company जो है business जो करती है वो भी काफी diversify है retail है, digital service है, geo है मतलब काई सरे है petrocapical तो इनका मुख्य business है जो कोई पुराने समय से है अगले हमारा भारती airtail limited ये भी company काफी बहतरिन है अब ही company का share price है अगर 52 week low की बात करें 361 रूपीज ये 52 week low इसका price है, यहाँ पर देखते हैं ये 52 week low October 2020 में बनाया था तो दोस्तों ये company भी काफी बहतरिन है क्योंकि आने बाले समय में जो data है काफी important role play करें क्योंकि आने बाले समय में जैसे जैसे हम digitalize होते है, data के use बढ़ते जा रहा है हम कोई भी चीज़ अभी उप्योग करते है उसमें data हमारा काफी important role रखता है तो ये भी company काफी बहतरिन है और देखे, company का return अगर 2002 से अभी तक की return की बात रहा है तो 600% का return दिया है तो 600% का return अच्छा-खासर return है ऐसे blue chip company आप अगर return देते हैं क्योंकि इसमें आप एकदम chain की निद ले सकते है आराम से इसमें investor के आराम से सो सकते है इसमें कोई भी आपको परिशानी नहीं होने बाली है उसके बाद जो अगले stock की बात करें अगला stock है हमारा avenue supermart ये stock अभी है 2698 रूपीज का और ये stock अपने 52 week high के आसपास ही है क्योंकि इसका 52 week high जो बनाया है 3137 रूपीज और low की बात करें तो 1729 रूपीज का 52 week low है अपने low से देखना है अलग बगर डबल हो चुका है ये stock अगर ये stock काफी बहतरीन है काफी solid है अगर देखें 2017 में ये company list हुआ वहाँ से 337% का return दे चुका है जो काफी solid return है काफी बहतरी return है उसके बाद अगली जो company है बजाज finance ये भी stock काफी बहतरीन है जब भी गिरावट मिले जरूर invest कीजिए ये जो हमारा है finance sector का leader stock है तो हमें जो गिरावट बाले market है और उसमें हमें संदे के market और गिर सकती है तो हम ऐसे ही stock पे मतलब अपना दाव लगाएंगे जो sector के leader stock है क्योंकि इसमें recovery भी उतनी ही fast होगी जैसा कि इसका record भी बाता देखिए ये stock गिर करके 1700 रुपीय तक आया था रिकावरी उतनी ही fast हो जितना की market में recovery होता है अगर बजाज finance के long term की return की बात है तो long term में ये देख सकते हैं 94,000% का return दे रहा है तो काफी बहतरी इन stock है जब भी गिरावट मिलता है इन stocks में आपको invest करना है तो आपको इस वीडियो में अलग अलग sector के जो अच्छे अच्छे stock उसको मैं cover करने जा रहा हूँ तो आपको हर sector से अच्छे stock मैं इस वीडियो में लेकर आया हूँ तो वीडियो को फूरा देखिए तो अगला stock है SNPand ये तो काफी बहतरी निर stock है क्योंकि आप पेंट सेक्टर के जो कंपणी का प्रोडेक्ट लीड करता है वो SNPand और SNPand सेक्टर की लेडिंग कंपणी है तो इसमें आपको ज़रूर इन्वेस्ट करते हैं अगर इसका चार्ट देखेगा तो stock market में सबसे solid चार्ट में से एक है यह company जो कभी भी अपना weekly chart पर देखेगा कभी भी अपना previous low break नहीं किया है तो long term investment में हम weekly chart, monthly chart को ही follow करते हैं और उसके देखेगा कभी भी previous low break नहीं करता है तो अभी यह देखेगे 23-23% का return दिया है पिछले 21 सालों में तो काफी solid return है company का और blue chip company आपको इतना solid return दे रही है अभी थोड़े दिनों से इसमें गिरावट है एक one month से बात करें तो इसमें गिरावट है क्योंकि यह stock काफी ज़्यादा रणी कर चुका था तो वहाँ से देखें है लवा 15% 15% का correction है तो काफी अच्छा है अपने 52 वी खाय से 15% करेक्शन पर यह stock मिलदा है तो अब यह इसमें आज टाइम आ चुका है काप इसमें investment मतलब SIP का शुरुआत कर सकते हैं अपने SIP मोर में invest करते रही है इस stock में अगला है हमारा PD light industry यह भी काफी बहतरिन है इस company का जो फेवी call है एक leading product है market का और यह भी stock जब गिरावट मिलता है तो आपको invest करना है यह company का 52 वी glow है 1150 रूपी है हाई है 1842 और current price है 1612 रूपी है अभी भी यह stock के मतलब काफी आपको 52 वी खाय से correction पर मिल रहा है और market में गिरावट आती है तो उसके साथ इस stock में भी correction आए हर stock में correction के साथ market में गिरावट के साथ correction आएगा long term में बात करें 50,000% का return दिया है तो यह भी मतलब जो company का product है जो company का business है sector को lead करता है market को lead करता है और साथ-साथ company का management काफी solid होनी चाए उसी stock में आपको गिरावट वाले market में invest करना है और SIP mode में करने एक ही बार सारा का सारा amount नहीं लगाना है क्योंकि जब गिरावट होगी तो गिरावट कितनी होगी कितना मतलब गहरा गिरावट होगा यह कुई नहीं जानजा तो इसलिए SIP mode में invest करना है तो आपका average price जो है काफी अच्छा होगा अगला है हमारा रिलेक्स ओ फुटवेर यह भी काफी बहतरिन का पनी है अभी current price देखेगा 823 रुपिया है और यह stock मेरे 570 रुपिया तक आया था 600 रुपिय का सबास था उस समय बताया था काफी लोगों ने उस समय invest किया इसमें अगर इस company के भी return के बात करना है तो काफी बहतरिन है return देखे 2011 से मतलब पिछले 10 साल में यह company 6000% का return जी है जो की काफी solid return है 6000% काफी solid return है तो इसमें भी जब जब गिरावट आता है तो आपको invest करना है यह काफी solid है तो आपको हम वह से इस बना बताते है जो की काफी solid टेकनिकल चार्ट रखता है काफी solid business है क्योंकि इस company का भी जो business है जो product है company का market को lead करता है इस company के भी कई सारी product है जैसे spark हो गया आपको परागोन हो गया बहुत सारी मतलब इसके footwear है sandals है जो की market को lead करता है market की leading brand है तो जब company का business इतना solid है और कपरी का जो share price है वो भी intrinsic value पर होना चाहिए तभी आपको invest करना है अभी थोड़ा 52 week high के आसपार चले तो थोड़ा सा इसमें आप correction का wait कर सकते हैं फिर invest कर सकते हैं सब्सक्राइब है हमारा Infosys IT sector का leading stock TCS TCS के बार आता है Infosys आप चाहें तो TCS में भी करते हैं Infosys ज्यादा बेहतरीन है तो गिरावट आता है तो आप Infosys में invest किजिए या TCS में किजिए SEL Tech में किजिए तीन अच्छे stock है और देख लेजिए पिछले 20 सालों में यह 10,000% का return दी है जो कि काफी solid return है साती साहत यह company काफी अच्छा bonus भी आपको देती है और different will भी काफी सांदार है 1.72% का तो हर चीज company का सांदार है अभी company का current price है 1250 जबकि 52 भी खाय बना है 392 रुपिय का 52 भी low price है 509 रुपिय तो काफी solid stock है और जब भी गिराबर मिलता है तो आपको इसमें invest करना है तो लगातार इसमें आप invest करते रहिए हर गिराबर में invest किजिए अगला है हमारा डाबर इंडिया FMCG सेक्टर से FMCG सेक्टर से actual हो गया डाबर हो गया बिर्टेनिया हो गया देखे तीनों stocks एक पर एक है आप तीन में से किसी में चाहें तो invest करते हैं हम तो कहेंगे डाबर मिकीजी डाबर काफी अच्छा return देगा होने बाले समय में इसका लेकिन थोड़ा इस सक्टर में आपको रिचर्रन काफी कम मिलेगा इस सक्टर के जो फील्स में मतलब कोई कर सकते हैं कौई मतलग कमी नहीं कर सकते हैं तो इस कंपनी के जो रिजल्ट है वो परभावित नहीं होते हैं किसी भी पैंडमिक से तो इसलिए आप इस सेक्टर में आख बंद करके जब भी गिरावटर मिलता है तो इंवेस्ट कर दिजिए आने बाले समीम आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल स्टॉक में अभी देखें काफी ज्यादा बोलेटाइल है स्टॉक में फ्लेक्ट्विशन काफी ज्यादा है यह कंपनी का सेयर प्राइज देखें उन 2019 में तेरे सो पैतालिस रुपिय था में अठाड़े में उनीस रुपिय का था फिर यह यहां से गया लगवग फोर्थ स्टॉक में काफी ज्यादा फ्लेक्ट्य देखा है काफी जुच कर सकते हैं काफ इस दोस्तो यह सकते हैं अगया उटक्ण में और तिनाsur बेंक है और लॉंग्टर में अच्छा का सा रिटरन देगा तीन में से कोई भी चूच कर सकते हैं अगर लेडिंग बैंक की बात करने तो वह एच्डे अपसी बेंक है जो कि प्राइविट सेक्टर का सबसे बहतरीन स्टॉक है और लॉंग्टर में देखिए का 22,000 परसंट का रिटरन दिया है काफी बहतरीन कंपनी है और इसमें आप तो इदम आँख बंद करेंके इनिवेस्ट करते हैं अभी 1391 रुपया का करेंट प्राइस है और 52 विक खाया है इसका 1511 रुपया जबकि 52 विक लेओ है मातर 738 रुपया देखिए इतनी जिसकांट पर स्टॉक मिल रहते हैं तो जब गिरावाट में मिलें तो जरूर इनिवेस्ट किजिए इसी ग्रूप का एक और स्टॉक है HDFC Life Insurance Company यह भी काफी स्टॉक है और यह कंपनी तो मैं आपको बेलकुल कहूंगा लॉंग टर्म में एक मल्टी बैगर रिटरन आपको देगा ही देगा इस कंपनी म पर कोई भी मतलब टेक्स इंपोज किराता है तो यहां से आपको अच्छा खासा गिरावाट इस स्टॉक में देखने में सकता है तो फिर आप उसमें इंवेस्ट करते हैं उस गिरावाट में अगले हैं हमारा इन्फो एज दोस्तों अगर कॉमर्स बिजनेस की बात करें जो एक लार्ज केप कमपणी है तो आप चाहिए तिसमें इंवेस्ट करते हैं यह कमपरी काफी सॉलिड है और लॉंग टर में थोड़ा सा रिटर्न की बात करें तो थोड़ा सा रिटर्न कम दिया है लेकिन अब भी जो इस कमपणी में ग्रोध काफी वाग है अब देखे इस कम में पांच गुना किया है अपने इंबेस्टर के वेल्थ को दोस्तों ये भी काफ़ी स्टॉक है आप चाहिए तो इसमें इंबेस्ट करते हैं काफी कंपणी अच्छी है और कंपणी जो है बिल्कुल प्रोफेटीवल है और इसके 52 विक हाई प्रैस की बात करें तो 5880 रुपय स्टॉक जा चुका था रएली कर चुकवा था तो इस आपको नेक्स्ट विडियो में बताएंगे जिसमें आप गिरावट में इनवेस्ट रसने हैं इसमें आलग-लग सेक्टर से आपको जू स्टॉक्स काफी अच्छे लगते हैं कमेंट बाक्स में जरूर बताएगे का और और गिरावट में आप जरूर इन्वेस्ट किजिएगा, SIP मोड में इन्वेस्ट किजिएगा, जरूर SIP मोड में इन्वेस्ट किजिएगा, एक ही बार सारा का सारा रूपया किसी भी स्टॉक में ना लगाएं, और विडियो पसंद आया है तो लाइक और शेर किजिएगा, ज आप हमारे लिंक से एंजल ब्रोकिंग अपना एकाउंट उपेंट कर सकते हैं साथ जिरोधा में चाहे तो आप उसमें कर सते हैं जिरोधा और एंजल दूनों में आपको 20 रुपिया पर टेट चार्ज लगता है और डिलेवरी में आपको कुई भी चार्ज नहीं लगता है कोई भी अस्टॉक डिलेवरी में लेते हैं आपको कोई भी ब्रोक्रिस पे नहीं करना पड़ता है और इंटाडे में सिर्फ ट्वटि रुपियज पर टेड आपको चार्ज लगेगा